नमस्कार कैपिटल टीवी उत्तप्रदेश देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ प्रियाबिस्ट 2024 लोगसवा चुनाओं को लेकर एंडिये की 18 जुलाई को बैठा कुई जिसमें एंडिये में शामिल 38 दलों के नेता शामिल हुए इस दोरान पियम मोदी ने अपने संबोधन में एंडिये के दलों को विश्वास दिलाया की 2024 लोगसवा चुनाओं में एंडिये का वोट शेयर बटेगा वही सबी दलों के साथ साथ एंडिये की बैठा के बाद यूपी में बीजेपी के सयोग्यों ने भी पियम मोदी पर भरोसा जताया क्या कहना है सयोग्यों का देखे इस रिपोर्ट में विपक्ष के 26 दलों ने अगले लोगसवा चुनाओं के लिए अपनी चुनावी बिसाथ बिचाने का आगास करते हुए मंगलवार 18 जुलाई को बैठा की तो वहीं दूसरी ओर दिली में एंडिये के 38 दलों की भी बैठा के बाद यूपी में बीजेपी के सयोगी दलों की प्रतिकिरिया सामने आई है इस बैठक में यूपी से निशाथ पाटी सुभासपा और अपना दल ऐस सामिल हुए जहां उत्तरप्रदेश के कैबिनेट मंतरी और निशाथ पाटी के संस्थापक संजे निशाथ ने कहा कि जितने भी हमारे घटक दल है उनकी एक ही आवाज है मोधी सरकार एंडिये सरका ने सभी जाती धर्म के लोगों के साथ धोका किया है वहीं सुभासपा प्रमुक ओम प्रकास राजबर ने कहा कि आज से हम एंडिये में शामिल हुए और सबसे सर्वसम्वत्ती से निर्ने लिया गया है कि हम मोधी जी को फिर से प्रधान मंत्री बनाने के लिए काम करेंगे गरीब पिछडे अल्प संक्यक सब मिलकर काम करेंगे इसी के साथ अपना दल एसकी प्रमुक और केंद्री मंत्री अनुप्रिया पटेल ने कहा कि देश के कोने कोने से और विभिन ने राजियों से आज जो राजनितिक दल इखटा हो रहे हैं जो भी एंडिये में शामिल है वो सभी देश की राजनिती में एकटा हो रहे हैं हम एंडिये की एक जुटता का संदेश देश में देंगे दोहजार चौबीस का एक बड़ा लक्ष हमारे पास है इसके लिए हम मिलकर प्रियास करेंगे उन्होंने आगे कहा कि हमें भरोसा है कि जनता का भरोसा एक बार फि पिर से और भी मजबूती के साथ एंडिये की सरकार पियम मोधी के निर्तित्व में बनेगी सीट शेरिंग का कोई एजंडा आज की बैठक में नहीं है इसके लिए हर दल अलग से बीजेपी के साथ बैठक पर चर्चा करेगा हर राज की अपनी अलग परिस्थितिया होती है बता दे की यूपी से एंडिये के सायोगी दलों के कई नेता इस बैठक में शामिल हुए थे तो देखा आपने एंडिये की बैठक के बाद एंडिये में शामिल नेताओं ने पियम मोधी के निर्तित पर भरोसा जताते हुए 2024 के चुनाओं में जीत का दावा किया है जिससे विपक्षी दलों की मुश्कलें बढ़ना तो लाजमी है इस खबर में फिलाल इतना ही देखते रहें कैपिटल टीवी उत्तरप्रदेश धन्यवाद